सू प्रभाद बच्चो आप सब लोग कैसे हैं इश्वर से प्रातना करती हूं कि आप सभी लोग स्वस्थ और सुरक्षित होंगे प्यारे बच्चो सर्वर प्रथम आप लोग अपनी संस्कृत की पुस्ति का खोलिए पेश नमबर अठारा पाठ तृतिय तो चलिए बच्चो आज हम लोग संस्कृत का अध्यान करेंगे तृतिय पाठा आहाम तवाम आहाम मतलब मैं तवाम मतलब तुम तो शुरू करते हैं बच्चो आहाम मैं तवाम तुम आहाम पठामी मैं पढ़ता हूं की तवा ना पठा सी क्या तुम नहीं पढ़ते हो नहीं आहाम ना पठामी नहीं मैं नहीं पढ़ता हूं आहाम लिखामी मैं लिखता हूं इसी में हमारा दूसरा है आहा विध्याले गच्चामी मैं विध्याले को जाता हूं तवा कुत्र गच्चासी तुम कहां जाते हो आहाम अपी विध्याले गच्चामी मैं भी विध्याले जाता हूं आहा तत्र पठामी लिखामी चा मैं वहां पढ़ता और लिखता हूं तीसरा हमारा है ममम नाम राधा मेरा नाम राधा है पिर से देखें ममम नाम राधा मेरा नाम राधा है आहा पठामी मैं पढ़ती हूं तवा नाम किमा आसीत तुम्हारा नाम क्या है ममम नाम रिवेका मेरा नाम रिवेक है तवा की करोशी तुम्हारा क्या करते हो अहां अपी पठामी मैं भी पढ़ता हूं अब हमारी दूसरी लाइन शुरू होती है अहा गच्छामी मैं जाता हूं अहा विध्याले गच्छामी मैं विध्याले को जाता हूं अहा तत्र पठामी मैं वहां पढ़ता हूं तवा गच्छासी तुम जाते हो तवा ग्रह गच्छासी तुम घर को जाते हो तवा तत्र निवाससी तुम वहां रहते हो रमेशा खेलनती रमेश खेलता है की तवा खेलती क्या तुम खेलते हो आम्र अहा खेला मी हां मैं खेलता हूं सुधा खदती सुधा खाती है की तवा खदासी क्या तुम खाते हो आम्र अहा खदामी पिमामी चा हां मैं खाती और पीती हूं तवा की लिखासी तुम क्या लिखते हो अहा पत्र लिखामी मैं पत्र लिखता हूं अहा संस्कृत पढ़ता हूं तवा की पठासी तुम क्या पढ़ते हो अहां अपी संस्कृत पढ़ता हूं अभी हम लोंने तृत्र पाठा अहम तवाम पढ़ा उसकी संस्कृत को पढ़ा और उसकी हिंदी अनुवाद को समझा अब हम लों इसी पाठ से सम्मंधित अभ्यासकार को समझेंगे तो हमारा पहला भ्यासकार है कोस्टक स्थित धात्वों के उचित रूप से रेक्तिस्थानों की पूर्ति कीजिए इसमें कुछ शब्द दिये गए पट, लेक, पा, खेल, खदा इसी को ध्यान में रखते हैं हमें इन शब्दों को पूरा करना है जैसे कि उधारन के तौर पर दिया आहां विध्याले गच्छामी तो सामने लिखा है उसके गप तो क्या हो जाएगा? आहां विध्याले गच्छामी मैं विध्याले जाता हूं तो इसी प्रकार से हमें बाकी की जो कॉलम जो स्थान रिथ हैं उसको करना है तवा उस तक पठासी यहाँ पे पठ है तो यहाँ पे पठासी हो जाएगा खा आहा पत्र लिखामी यहाँ पे लिख है तो यहाँ पे लिखामी तवा दुग्द पिपासी घा आहा प्रिक्रिट खेलामी अंगा तवा फला खदासी तो इस प्रकार से हमको यहाँ पे रिक्तिस्थान भरके इसको कॉलम को पूरा करना है अब हम लोग अगले अभ्यासकार की ओर बढ़ते हैं बच्चों अब हम लोग अभ्यासकार दो शुद पद को लिखिए याने कि यहाँ पे जो हमारा दिया गया उधारण में वो अशुद है इसको शुद करके लिखना है याने कि यहाँ पे कुछ गलतियां है उसको सही करके हमें लिखना है उधारण के तौर पे देखे दिया गया आहा ग्रह गच्चासी तो इसको शुद करके देखी लिखा गया आहा ग्रह गच्चामी याने कि मैं घर जाता हूं इसी प्रकार से हमें बाकी अभ्यास को करना है तो पहला हमारा है तवा बिद्धाले गच्चामी याने कि ये सही नहीं है इसको इस प्रकार से हम लिखेंगे तवा बिद्धाले गच्चासी याने कि तवा मतलब तुम बिद्धाले जाते हो या जाती हो आहा पठाती आहा पठामी मैं पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ तवा पठामी तवा पठासी तुम पढ़ते हो अहा खदासी मैं खाता हूँ अहा खदामी मैं खाता हूँ या खाती हूँ अभ्यास तीन निम लिखित का परस पर मिलान कीजिए पहला हमारा है आहा विध्धाले गच्छा मी मैं विध्धाले जाता हूँ तो यहाँ पे चित्र बना है बच्चा बैक टांग के विध्धाले की तरफ बढ़डा तो हमको इससे मिलान करना है ख तव ग्रे गच्छा सी मैं तुम घर जाते हो तो यहाँ पे बच्चा घर की ओर जा रहा है तो हमको इहाँ पे मिलान करना है ग अहम अप्राणम गच्छा मी मैं घूमने जाता हूँ तो यहाँ पे घूमने का चित्र बना है दो लोग बजार में घूम रहे है तो गा का हमें इस उपर वाले चित्र से मिलान करना है घ तव पठासी तुम पढ़ते हो या पढ़ती हो अहा लिखामी मैं लिखता हूँ अब हम लोग अभ्यास चार उचित शब्द को उचित इस्थम में लिखिये यहाँ पे कुछ शब्द दिये गये हैं और दो इस्थम दिया आहम और तवमी यानि कि आहम मतलब मैं तवम मतलब तुम तो यहाँ पे जो शब्द आहम में आपका सही बैठेगा मिलान होगा उसको आप आहम में लिखेंगे तवम में जो शब्द होगा उसको हम तवम में लिखेंगे तो यहाँ पे देखे, आहम में गच्छामी, यानि कि मैं जाता हूँ पठामी, मैं पढ़ता हूँ पशामी, आहम पशामी हसामी, मैं हसता हूँ पिपामी, मैं पीता हूँ अब हमारा शुरूगा तवम खेलासी तुम खेलते हो लिखासी तुम लिखते हो याने कि तवम खेलासी तवम लिखासी तुम लिखते हो तवम बदाती तुम बोलते हो तवंपचासी तुम हसासी तुम हसाते हो इस प्रकार से हमको यहाँ पे इसको भरना है जो अहाम में आएगा शब्द वो अहाम में जो तवं में आएगा वो तवं में अब हमारा अभ्यासकार पाँच अभ्यासकार पांच में पार्ट पढ़कर उत्तर लिखे पहला प्रेश्ण हमारा है तवा कुत्र गच्छा सी तुम कहां जाते हो? अहम अपी विध्याले गच्छा मी मैं भी विध्याले जाता हूं या जाती हूं तवा की करोशी तुम क्या करते हो? अहम अपी पठा मी मैं भी पढ़ती हूं या पढ़ता हूं गा तवा की लिखासी तुम क्या लिखते हो? अहा पत्र लिखा मी मैं चिठी या पत्र लिखता हूं या लिखती हूं घ तवा की पठासी? तुम क्या पढ़ते हो? अहम अपी संस्कृत पठामी, मैं भी संस्कृत पढ़ता हूं या पढ़ती हूं अंगा की तवा खदासी? क्या तुम खाते हो? आमरा आहा खदामी, पिपामी, चा हां मैं खाता और पीता हूं या इसको इस तरह से पढ़ सकते हैं हां मैं खाती और पीती हूं तो बचो यह हमारा था अभ्यासकार 5 जिसका प्रेश्ट और उसका उत्तर इस प्रकार से दिया गया है प्यारे बचो इसी पार्ट से सम्मंदित कुछ अभ्यासकार आपके स्कूल के वेबसाइट पे हमने दे रखे हैं उसको आपको अपनी संस्क्रित की कौपी में सुन्दर सुन्दर अक्षर से करना है नए वीडियो में नए पार्ट के साथ हम पुना फिर उपस्तित होंगे प्यारे बचो तब तक आप सब लोग अपना खयाल रखेगा धन्यवाद